गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल मित्रों। आज हम खड़े हुए हैं एक फार्म पर और बात कर रहे हैं कि गाय प्रेग्नेंट क्यों नहीं होती। ये एक बड़ा सवाल है कि गाय प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो रही है। देखो, इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। हम बेसिक बेसिक जो कारण हैं जो हमको सामने दिखते हैं उन पर हम बात करेंगे। सबसे पहला कारण है वो है स्ट्रेस। स्ट्रेस में भी जैसे अब आप बोलेंगे कि इस समय तो सीजन अच्छा है, सारा कुछ अच्छा है, किस बात का स्ट्रेस? बिल्कुल सही बात है, सीजन का स्ट्रेस नहीं है, लेकिन एनिमल के ऊपर स्ट्रेस रहता है ओवर क्राउडिंग का। ओवर क्राउडिंग मतलब आप देखिए गाय की फीडिंग स्पेस है, <coughs> मान के चलिए यदि मेरे पास में 100 गाय हैं और यहाँ मेरे पास में फीडिंग स्पेस 80 एनिमल का है, तो मुझे केवल 70 एनिमल ही रखना है, मुझे 100 एनिमल नहीं रखना है वहाँ। मतलब जितना फीडिंग स्पेस उसका माइनस टेन परसेंट एनिमल हमको रखना है, तब हम मानेंगे कि हमारे पास में ओवर क्राउडिंग का स्पेस स्ट्रेस नहीं है। और ये बहुत बड़ा स्ट्रेस होता है। ओवर क्राउडिंग के स्ट्रेस में होता क्या है, प्रॉब्लम क्या होती है, एनिमल का फीड इंटेक भी वेरिएबल होता है और उसके कारण एनिमल जब स्ट्रेस में आता है तो जैसे आप भी हम देखते होंगे कि जब एनिमल भूखा है और अच्छे से उसको फीड ना मिले हमको खुद को भी, तो हमारे अंदर एक हार्मोन सीक्रेट होता है कॉर्टिसोल जिसको बोलते हैं। ये कॉर्टिसोल लेवल जब हाई होता है तो उस समय क्या करता है, कॉर्टिसोल लेवल जो है वो it acts like a P G F two alpha और वो सी एल को तोड़ देता है, सी एल को बनने के बाद भी। तो उस समय क्या होता है, या तो अर्ली एम्ब्रायोनिक हो जाएगा या एनिमल कंसीव ही नहीं करेगा, एनिमल रिटर्न टू हीट आ जाएगा। तो ये एक सबसे बड़ी समस्या है। इसके बाद दूसरी जो प्रॉब्लम आती है वो बेसिक प्रॉब्लम आती है, वो होती है एनिमल के बॉडी कंडीशन स्कोर की। आप यहाँ देख रहे होंगे एनिमल का बॉडी कंडीशन स्कोर परफेक्ट होना चाहिए। परफेक्ट का अर्थ है यदि एनिमल फ्रेश कंडीशन में है तो 2.5 से 3 से ऊपर उसका बॉडी कंडीशन नहीं होना चाहिए। ओवर कंडीशनिंग एनिमल, जैसे ये खड़ा हुआ है, ये ओवर कंडीशनिंग एनिमल है। ओवर कंडीशनड एनिमल जो होंगे जिनका बॉडी कंडीशन स्कोर बहुत ज्यादा है, इस प्रकार के एनिमल प्रेग्नेंट होने में हमेशा तकलीफ देंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि ट्रांजिशन के टाइम पर ही आप उसके बॉडी कंडीशन को मेंटेन कर लें। ये दूसरा कारण। और तीसरा सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है न्यूट्रिशन, क्योंकि इसका बहुत बड़ा रोल है। लगभग लगभग आपकी डेयरी इंडस्ट्री के अंदर 80% रोल जो है वो है न्यूट्रिशन का। न्यूट्रिशन की जब हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं टोटल फीड की, यानी कि टीएमआर की। अब टीएमआर के अंदर में न्यूट्रिशन की यदि बात करें तो बेसिक न्यूट्रिशन जो होता है वो होता है एनर्जी और प्रोटीन का बैलेंस। यदि प्रोटीन बहुत हाई है, जो हम इस समय देते हैं क्योंकि हमको प्रोडक्शन लेना है, तो हाई प्रोटीन के चलते क्या होता है कि रूमेन अमोनिया ज़्यादा प्रोड्यूस होती है। अमोनिया एक टॉक्सिक एनवायरनमेंट क्रिएट करती है पूरे यूट्रस के अंदर में, और वो उस समय जब कंसेप्ट, जब फर्टिलाइजेशन हो गया अंडे का स्पर्म्स के साथ में और एम्ब्रियो को इम्प्लांट होना है, तो उसको इम्प्लांट होने से रोक देती है, उस समय उसको मार देती है। तो इस वजह से भी हमारा कंसेप्शन नहीं होता है। दूसरी चीज़ जो होती है वो होती है मिनरल्स और विटामिन। विटामिन ए का इसमें बहुत बड़ा रोल है। इसके अलावा जो मिनरल्स हैं वो है जिंक है, कॉपर है, कोबाल्ट है, क्रोमियम है, आयोडीन है। इन चीज़ों का बहुत बड़ा रोल है। यदि ये बैलेंस नहीं है डाइट के अंदर में, तब भी आपका एनिमल जो है वो प्रेग्नेंट नहीं होगा, टाइमली प्रेग्नेंट नहीं होगा और रिपीट होगा, बार बार आप परेशान हो जाएंगे। तो आप बेसिक ख्याल रखें कि ओवर क्राउडिंग नहीं होना चाहिए, न्यूट्रिशन परफेक्ट होना चाहिए, ओवर कंडीशनड एनिमल नहीं होना चाहिए। ये यदि ख्याल रखेंगे तो डेफिनेटली एनिमल आपका प्रेग्नेंट होगा।